Hey guys, welcome to Movies That Dumb, मैं हूँ आपका फिल्मी होस्ट अमर फ्रीत महज 25 साल की उमर, आठ सूपर हिट ब्लोगबस्टर मुवीज और दो फिल्म वेर अवार्ड्स मैं बात कर रहा हूँ, क्यूटनेस की दिक्वान, सबसे क्यूटेस सूपर स्टार आलिया भट की दो Filmfare Awards, सो पहला Award जो उने मिला था, वो था Critics Filmfare Best Actors Award जो उनको मिला था उनकी फिल्म, Highway के लिए और दूसरा Award था उनका Filmfare Best Actors Award, जो उने मिला था Film उर्ता परज़ाब के लिए, 2016 में सो गाईज 25 साल के उन्मर इतनी सारी फिलमें कर लेना, इतने सारे प्रोमिसिंग रोल्स कर लेना, यह है आलिया भटका कमाल जिसे हम कहते हैं क्यूटनेस की दुकान, दे क्यूटेस सूपर स्टार, अब वो लेकर आ रही है अपनी तीसरी वुमेन ओरिंटेट फिल्म, पहली उनकी वुमेन ओरिंटेट फिल्म थी हाइवे, जो की एक बहुत ही बड़ी कमर्शिल हिट रही थी, और उनके लिए जैसे मैंने बताया, उन्हें अवार्ट भी मिला था, उसके बाद उनकी फिल्म आई थी शारुक खान के साथ डियर जिंदगी, वो भी एक वोमेन ओरिंटेट फिल्म थी, जहां उन्होंने एक सिनेमाटोग्राफर का रोल कि भी क्रिटिकली बहुत ही अकलेम गए थी और बहुत ही ज़ादा पसंद की गए थी, अब जो उनकी तीसरी मुमेन ओरिंटेट फिल्म आने वाली है, वो आने वाली है 11 माई को, इस फ्राइडे को, और I am very sure मेरे साथ साथ आलियबट के और भी डाय हाड फैन्स हैं, जो इस फ लीड रोल में है, जो एक पाकिस्तानी मिलिटरी ओफिसर का करदार ने बा रहे है, फिलाग हमें स्टोरी के बारे में सिर्फ इतना ही पता है, और इस सिर्दार में जानना चाहता नहीं है, I am very sure fans भी जाकर ये देखना चाहेंगे, 1st day 1st show, 1st day 2nd show, जो भी है, Friday से वो जाकर चाहेंगे, कि आले अबट इस पार उन्हें फिर से किस तरीके से चाम करती है, so ये जो फिल्म होने वाली है, राजी, हम देख सकते हैं, और ट्रेलर देखके तो इतना समझ में आया है, कि एक वोमें औरेंटिक फिल्म होने वाली है, इसमें बहुत ही strong character होगा उनका, जो दि अपनी फिल्मों में कम से कम छे गाने गा चुकी है, जो की लोगों ने बहुत पसंद किया है, so वैसे तो हमारी आल्या जो है, वो all-rounder है, लेकिन अक्टिंग के मामले में, उनकी अक्टिंग को बहुत ही पसंद किया गया है, I am very sure, पहली बात तो ही आप हमारे comment section में, ये ज आते हैं, और वहाँ पर काम करते हैं, उन्होंने बिल्कुल वही accent पकड़ा, एक लड़की जो बॉंबे के पहुश इलाके में पैदा हुई, वहाँ पली बड़ी, और उसे बिल्कुल ही एक opposite direction side की रहाँ, एक totally opposite character था, उसका character पकड़ना, तो इससे पता चलता है, कि आलिया आक्टिंग और ऐसी आक्टिंग करने के बाद उन्हें अपने आपको बहुत ही हद तक पुरूफ किया है, और अब उन्हें कोई क्या उसे कहते हैं, मजाक में लेता है, को इनका मजाग उड़ा दी है, बहुत seriously लिया आता है अलिया भट को, अगर आप Google पे भी search करेंगे, ट अगर आप अलिया भट के फैन है, अगर नहीं भी है, एक पिछर देखेंगे उनके फैन जरूर हो जाएंगे, मैं तो पहली पर उनकी फोड़ो देखके ही फैन हो गया था, अगर आप उनकी फैन है, तो हमें जड़ा ही कमेंट करके बताएं, कि आप कितने अदा एक्साइड पर देख रहे हैं, तो उसे सब्सक्राइब करें, आप उल्री बहुत सारा सब्सक्राइब उसमें कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, और इस बात से मैं बहुत कुछ हूँ, आप लोगों को बहुत ज़्या था थैंक्यू बोलना चाहता हूँ, और याद रखिए, मैं डेली अपडेट्स आपके लिए लेकर आता हूँ, और इस फ्राइडे को राजी फिल्म देखकर, मैं अपना एक मिनिट का रिव्यू देने वाला हूँ, याद रखिए, मैं एक मिनिट के फिल्म रिव्यूज देता हूँ, अपने चैनल बिंग फिल्मी पर, और बिल्कुल मुवि लगड़ा पर देता रहूंगा, तो थांक यू सो मच गईज, सी यू उन फ्राइडे